गुड मॉर्निंग और आज हम लोग देखेंगे टेस्ट टू। और टेस्ट टू जो है दृष्टि का, ये मैं काफ़ी पहले लेके आने वाला था, लेकिन किसी कारण से लेट हो गया। तो चलिए इसको देखते हैं। जैसे कि कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस देख लीजिए। 150 प्रश्न हैं, सभी के अंक समान हैं, सभी प्रश्नों के उत्तर देना है और उत्तर पुस्तिका को मिलते ही चेक कर लेना है, किसी प्रकार का कोई त्रुटि है तो उसको बदल देना है। अब हिंदी और इंग्लिश में अनुदेश लिखे हुए हैं और इसमें जो है बाकी और भी इंस्ट्रक्शंस हैं, वो आप इसको देख सकते हैं। आपको एग्जामिनेशन में जो है ना ये पहला पन्ना जो है वो देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम लोग टेस्ट को शुरू करते हैं। यहाँ मैं मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस को शामिल नहीं करूँगा और हो सकता है कि करंट अफेयर्स के क्वेश्चन थोड़े से पुराने हों, लेकिन उसको देखने से कोई हानि नहीं है, क्योंकि कई बार जो है बीपीएससी काफ़ी पुराने जो है करंट अफेयर्स को पूछ लेती है। तो चलिए हम लोग सारे पैटर्न्स को देखते हैं और सब चीज़ों को यहाँ पर हल करने की कोशिश करते हैं। ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम दी थी, तो ये सर्वप्रथम दी थी, देखिए ब्लैक होल, ब्लैक होल यानी समुद्र जो आसमान में जो होता है ना तारों वाला इशू, इशू वो दी थी एस चंद्रशेखर ने। भारतीय वैज्ञानिक थे और इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था इस चीज़ के लिए। निम्नलिखित संगठनों में से कौन सा वैश्विक एनर्जी आर्किटेक्चर परफॉर्मेंस सूचकांक जारी करता है? ये जारी करता है विश्व आर्थिक मंच। किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है, ये होता है प्रधान मध्याह्न रेखा। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी है? यह है एंडीज। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? जो सुमेलित नहीं है उसको हम लोग देखते हैं। तो ये देखिए गिब्सन ब्राज़ील, ये सुमेलित नहीं है। काराकुम तुर्कमेनिस्तान सही है, तकला मकान चीन आ, सही है और सोनोरन संयुक्त राज्य अमेरिका ये सही है। सरगैसो समुद्र की विशिष्टता है, विशिष्ट समुद्री वनस्पति है सरगैसो में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो बोड़ा पोलैंड ये सुमेलित नहीं है। फॉन आल्प्स पर्वत, फॉन आल्प्स पर्वत, मिस्ट्रल राइन घाटी, खमसिन मिस्र, ये सब सही है। निम्नलिखित में से किसे विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है? क्यूबा को कहा जाता है चीनी का कटोरा। निम्नलिखित में से कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिजों का प्रमुख स्रोत है?
यह है धारवाड़ समूह। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? नाथुला अरुणाचल प्रदेश, ये सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है? यह है राणा प्रताप सागर। पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर्गत क्षेत्रफल होना चाहिए, तैंतीस परसेंट होना चाहिए। भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है, यह है गुजरात में। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्नलिखित प्रमुख फलों में किसकी किस्में हैं? ये अंगूर की किस्में हैं। दक्षिण, उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन किस शहर में होता है? ये होता है झांसी में। सी यू की नामक यात्रा विवरण निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? वेनसांग से जुड़ा है ये सी यू की। कौन सा हड़प्पीय नगर तीन भागों में विभक्त है? यह है धौलावीरा। निम्नलिखित में से कौन फारसी का प्रथम कवि था जिसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण को चित्रित किया? यह है अमीर खुसरो। हार्नबिल उत्सव आयोजित किया जाता है, ये किया जाता है नागालैंड में। निम्न विदेशी यात्रियों में से किसके, किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? फ्रांसिस्को पल्सर्ट। फ्रांसिस्को पल्सर्ट ने यात्रा की थी जहांगीर, जहांगीर के शासनकाल में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, ये सुमेलित नहीं है। भूमि लगान के एकत्रीकरण के लिए दिए जाने वाले ठेके का नाम है, तो इसका नाम है इजरा। निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र पत्रिका से महात्मा गांधी संबंधित नहीं थे? तो इसका नाम है युगांतर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था?
बख्त खान को दिया था। भारतीय असंतोष के पिता के रूप में बाल गंगाधर तिलक को किसने कहा था? किसने कहा था? ये कहा था वैलेंटाइन सिरोले ने। बाल गंगाधर तिलक ने काफ़ी इस पर आपत्ति जताई थी। निम्नलिखित में से किन्हें बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है? देखिए, मेहता, तैलंग जी और तैयब जी, ये तीनों बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से जाने जाते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1924 के अधिवेशन में महात्मा गांधी द्वारा मात्र एक बार अध्यक्षता की गई। यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? बेलगांव में हुआ था ये। निम्नलिखित में से किसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि का परित्याग कर दिया था? जलियांवाला बाग नरसंहार के कारण। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम से ये संबंधित है। निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? धार्मिक न्याय की चर्चा उसमें नहीं की गई है। सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय की चर्चा की गई है। भारत में नागरिकता की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी सही है? संपूर्ण भारत की एकल नागरिकता। निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? शिक्षा संस्थाओं की स्थापना तथा अनुच्छेद इकतीस प्रशासन का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, ये नहीं है, ये सुमेलित नहीं है। शिक्षा संस्थाओं की स्थापना तथा प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार अनुच्छेद इकतीस में तो बिल्कुल नहीं है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण अनुच्छेद उनतीस में है। मानव के दुर्व्यवहार तथा बलात्श्रम का प्रतिषेध अनुच्छेद तेईस में है। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया? मुफ्त कानूनी सलाह का जोड़ा गया बाद में। निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किया गया? स्वर्ण सिंह समिति वाले में ये शामिल किया गया। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है? यह है भारत का महान्यायवादी।
लोकसभा का अधिवेशन गठित करने हेतु गणपूर्ति यानी कोरम कितनी है? यह सदन के सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग। बीसवीं पशुधन जनगणना के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, जो सही नहीं है वो ये है कि बीसवीं पशु गणना कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी किया गया, नहीं ये सही नहीं है, जो सही है उसको देख लेते हैं। बीसवीं पशुधन जनगणना के अनुसार देश में कुल पशुधन आबादी पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन है। इस जनगणना के अनुसार पश्चिम बंगाल में पशुओं की संख्या में सबसे अधिक वृद्धि हुई एवं उसके बाद तेलंगाना का स्थान रहा। बीसवीं पशुधन जनगणना में पहली बार फील्ड से ऑनलाइन प्रसारण के माध्यम से घरेलू स्तर के डेटा का अलंकरी अलंकीकरण किया गया है। राज्य महाधिवक्ता व राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? ये करता है राज्यपाल। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है? बी आर मेहता को कहा जाता है। मानव विकास सूचकांक एक संयुक्त सूचकांक है। जीवन प्रत्याशा, शैक्षिक उपलब्धि एवं प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद का। स्टॉक एक्सचेंज में निम्नलिखित में से कौन सट्टेबाज नहीं है? दलाल सट्टेबाज नहीं है। किस देश का जीवन स्तर प्रतिबिंबित होता है? किसी देश का जीवन स्तर प्रतिबिंबित होता है प्रति व्यक्ति आय से। विवाद से विश्वास योजना का उद्देश्य है लंबित प्रत्यक्ष कर के मामले को निपटाना। अपीअरी ऑन व्हील्स किसकी अनूठी पहल है? खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग का। भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र नीति घोषित की गई थी अप्रैल 2000 में। भुगतान संतुलन शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में किया जाता है? आयात एवं निर्यात से किया जाता है ये। हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर प्रकाशित होती है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद से ये प्रकाशित होती है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन एनएफएसएम का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन नहीं है?
साख सुविधाओं को सुदृढ़ करना नहीं है। किस वर्ष में नाबार्ड की स्थापना हुई? उन्नीस सौ बिरासी में हुई थी नाबार्ड की स्थापना। जेनेटिक इंजीनियरिंग में निम्नलिखित में किसका प्रयोग होता है? प्लास्मिड का जो है प्रयोग होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में। एगमार्क का संबंध है, गुणवत्ता से है एगमार्क का संबंध। भारतीय दूरस्थ संवेदन संस्थान आई I R S कहाँ स्थित है? ये देहरादून में स्थित है। निम्न में से कौन भारत में निर्मित हल्का युद्ध योग्य हवाई जहाज है? ये है तेजस। संगणक साक्षरता दिवस मनाया जाता है, ये दो दिसंबर को मनाया जाता है। कंप्यूटर पर लिखित लिंक्ड जानकारी के संग्रह को जो इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध होती है क्या कहा जाता है? वर्ल्ड वाइड वेब कहा जाता है उसको। ध्वनि प्रदूषण को मापने हेतु निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग करते हैं? डेसिबल का इस्तेमाल करते हैं। वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा मापी नापी जाती है। एनीमोमीटर के द्वारा ये नापी जाती है। ये गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? ये आइजक न्यूटन ने इसको प्रतिपादित किया। एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता क्योंकि ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं होता है। एक कटा हुआ हीरा जगमगाहट के साथ चमकता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। मोबाइल चार्जर होता है, एक अपचायी ट्रांसफार्मर होता है मोबाइल चार्जर। यदि 100 ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी में मिलाकर एक असंतृप्त चीनी का घोल तैयार किया जाए तो निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलेगी? आयतन नहीं बदलेगा। मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुरता से पाए जाने वाला तत्व है, यह है ऑक्सीजन। ट्यूमर संसूचित करने में प्रयुक्त रेडियो समस्थानिक है, यह है आर्सेनिक 74। कौन सी गैस नोबेल गैस कहलाती है? तो यह है हीलियम। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक फाइबर नहीं है?
टेरिलीन नहीं है प्राकृतिक फाइबर। निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? लाल फास्फोरस का। मानव शरीर का तापक्रम न जाड़ों में घटता है और न ही गर्मियों में बढ़ता है। जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है उत्परिवर्तन। डीएनए में मौजूद शर्करा होती है डी डीऑक्सीराइबोस ये होती है। रक्त शरीर में क्या कार्य करता है? सारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है रक्त। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? विटामिन डी बंध्यातारोधी कारक, ये सही नहीं है। विटामिन बी बारह प्रति अरक्तता कारक है, विटामिन सी प्रति स्कर्वी कारक है और विटामिन के प्रति रक्तस्रावी कारक है। किसी हार्मोन के स्रावित होने से हृदय गति बढ़ जाती है तथा उत्तेजना का अनुभव होता है। तो देखिए एड्रीनलिन की बढ़ने से ये चीज़ होता है। पेड़ पौधों में जाइलम मुख्यतः जिम्मेदार है, तो ये जल वहन के लिए है जिम्मेदार। भारत के निम्न टाइगर रिजर्व में से कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? ये है दम्फा। जैव विविधता को अधिकतम संकट है। यह है प्राकृतिक निवास एवं वनस्पतियों के विनाश से। निम्नलिखित में से कौन द्वितीय प्रदूषक है? तो यह स्मॉग। हरित गृह प्रभाव से वातावरण में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है? वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है। भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है। यह है हैदराबाद में। निम्नलिखित में से कौन सा स्वयं सिद्ध योजना का सर्वोत्तम अभिव्यक्ति है? तो यह मानव तस्करी को रोकने के लिए। नीति आयोग द्वारा जारी राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2019 का शीर्षक क्या है? स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत। हाल ही में विकसित की गई दामिनी ऐप जुड़ी है। बिजली गिरने की घटनाओं की निगरानी से जुड़ी है ये। प्रोजेक्ट सॉन्ग द जुड़ा है।
अपशिष्ट प्रबंधन से जुड़ा है। निम्नलिखित में से किसे चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा सेल्यूकस निकेटर के पास भेजा गया था? देखिए, हाथी भेजा गया था उसको, है ना। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा सेल्यूकस निकेटर को हाथी भेजे गए थे। ये अंजीर, दार्शनिक और शराब की डिमांड जो थी ना, वो आ, मतलब वो अलग कहानी है उसकी, ठीक है ना। वो कहानी क्या है कि बिंदुसार ने एंटियोकस से मांगी थी ये ये आ, शराब और अंजीर तो दे दिया था, लेकिन दार्शनिक नहीं दिया था उसने। निम्नलिखित में से कौन से देश हाल ही में समाचार में रहे लिथियम त्रिकोण का हिस्सा नहीं है? तो देखिए, उरुग्वे नहीं है। निम्नलिखित में से कौन मिशन सत्यनिष्ठा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? सभी रेलवे कर्मचारियों को अच्छी नैतिकता का पालन करने और काम पर सत्यनिष्ठा के उच्च मानकों को बनाए रखने की आवश्यकता के बारे में संवेदनशीलता। कंडांगी साड़ी को हाल ही में भौगोलिक संकेतक मिला है, मतलब G I G geographical indication tag मिला है, तो ये कहाँ का है? ये है तमिलनाडु का। नीति आयोग के अनुसार किस वर्ष तक भारत को 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य है? 2024 तक लक्ष्य है बनाने का। बिहार राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष के पद पर किसकी नियुक्ति की गई है? नवीन कुमार की नियुक्ति की गई है। बिहार राज्य में चलाई जा रही पहेली की सहेली योजना का संबंध किस क्षेत्र से है? ये शिक्षा से है। कोडस को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? रेलवे ने इसको लॉन्च किया है। A short story of Indian railways के लेखक कौन है? ये है राजेंद्र बी अकलेकर। जनवरी 2020 को भारत सरकार ने किन फसलों के उत्पादन और उत्पादकता में उपलब्धियों के लिए बिहार को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया है? मक्का और गेहूं के लिए किया है। बिहार राज्य प्रवासी श्रमिक दुर्घटना अनुदान योजना का क्रियान्वयन कब से किया जा रहा है? 2008 से किया जा रहा है ये। विकास प्रक्रिया को बल देने के लिए बिहार सरकार के सात निश्चय में कौन शामिल है?
तो उच्चतर तकनीकी शिक्षा की उपलब्धता इसमें शामिल है। बिहार की प्रति व्यक्ति आय निवल मूल्य वर्ष 2018-19 में कितनी है? ये थोड़ा पुराना करंट अफेयर हो गया, तो रिसेंट का भी हम लोग देख लेंगे। वो तीस हज़ार छः सौ सत्रह रुपये थी। वर्ष 2018-19 में बिहार की में राजकीय वित्त व्यवस्था के प्रबंधन में किसके संकल्पों का पालन किया गया है? बिहार राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम 2006 को। वर्ष 2018-19 के लिए स्टंप एवं निबंधन शुल्कों में राजस्व ग्रहण लक्ष्य और उपलब्धि में सबसे कमजोर प्रदर्शन वाला जिला है, तो यह है जहानाबाद। बिहार में चावल उत्पादन के लिहाज से शीर्ष जिला कौन सा है? तो यह है रोहतास। जल जीवन हरियाली अभियान के प्रथम चरण में बिहार के कितने जिलों को शामिल किया गया? आठ जिलों को शामिल किया गया है ये। बिहार में प्रति लाख आबादी पर वर्तमान यानी 2017 सड़कों का पथ घनत्व कितना है, इस डेटा को भी अपडेट कर लेंगे हम लोग, ठीक है ना। तो उस समय था एक सौ इक्यासी किलोमीटर प्रति लाख आबादी पर एक सौ इक्यासी किलोमीटर सड़क थी। मार्च 2019 तक बिहार में कितनी मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता है? चार हज़ार सात सौ सड़सठ मेगावाट। तेल्हार कुंड झरना किस पठार पर स्थित है? रोहतास में है ये। दक्षिण बिहार में किस प्रकार के वनों का की अधिकता है? शुष्क पर्णपाती वन है ये। गोगाबिल झील समुदाय रिजर्व किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये पक्षी के लिए प्रसिद्ध है गोगाबिल झील समुदाय। बेलसार जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? अरवल में है ये। स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत बिहार के कितने शहरों को चुना गया है? चार शहरों को चुना गया है। बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा किस निर्वाचन क्षेत्र से संबंधित हैं? लखीसराय से हैं ये। बिहार के किस जिले को के एक सरकारी विद्यालय में ज्ञान बगीचा का निर्माण कराया गया है? तो ये किया गया है कैमूर में। स्मार्ट इंडिया हैकथॉन में बिहार के किस इंजीनियरिंग कॉलेज को देश भर में सर्वश्रेष्ठ प्रोजेक्ट के रूप में चयनित किया गया है? एमआईटी मुजफ्फरपुर को चुना गया है। बिहार की किस योजना को जी ट्वेंटी सम्मेलन में प्रस्तुतिकरण किया गया?
हर घर नल का जल निश्चय योजना। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 10 लाख तक की आबादी वाला देश का सबसे गंदा शहर कौन है? तो यह है गया। बिहार के किस जिले की सीमा नेपाल से लगती है? किशनगंज की सीमा नेपाल से लगती है। वर्तमान में बिहार विधान परिषद के कार्यकारी सभापति कौन है? ये हैं अवधेश नारायण सिंह। बिहार उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? यह है संजय करोल। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व भारत के जनसंख्या घनत्व का कितना है? तिगुना है ये। देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत बिहार में निवास करती है? आठ दशमलव छः परसेंट है बिहार में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नायक वीर कुंवर सिंह कहाँ से संबंधित थे? ये जगदीशपुर से संबंधित थे। बिहार की मुजफ्फरपुर में होम रूल लीग शाखा की स्थापना किसने की? ये जनकधारी प्रसाद ने की। बिहार विद्यापीठ की स्थापना कब की गई थी? 1921 में की गई थी ये। दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन कहाँ से हुआ? ये हुआ था सदाकत आश्रम से। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पर मुकदमा चलाया गया। मोतिहारी में चलाया गया ये। आज़ाद दस्ता नामक संगठन किसके द्वारा स्थापित की गई? जयप्रकाश नारायण के द्वारा ये किया गया। पटना का नाम किसने अजीमाबाद रखा था? सहजी, शहजादा अजीमू शाह ने रखा था अजीमाबाद। बिहार में राजस्व ट्रेन की घटना का संबंध है। भारत छोड़ो आंदोलन से है ये। किस पुराण में गया के को असुरों का राज कहा गया है? वायु पुराण में कहा गया है। मिथिला का स्वर्ण युग किस वंश को कहा जाता है? कर्नाट वंश को कहा जाता है मिथिला का स्वर्ण युग। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री ने देशव्यापी लॉकडाउन से प्रभावित श्रमिकों और व्यापारियों को राहत देने के उद्देश्य से रोजगार बाजार नाम से एक जॉब पोर्टल लॉन्च किया है?
दिल्ली में किया ये चीज़, दिल्ली के मुख्यमंत्री। निम्नलिखित में से किस राज्य को के स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा घर पर ही शिक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से हमारा घर हमारा विद्यालय कार्यक्रम शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते विद्यालयों के बंद होने के कारण 22 लाख छात्रों तक इसकी पहुँच सुनिश्चित करना है? ये किया है मध्य प्रदेश ने। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जल जीवन मिशन के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से निम्नलिखित किस राज्य के लिए एक जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला रखी है? ये रखी है मणिपुर ने। निम्नलिखित में से किस अश्वेत भारतीय अमेरिकी महिला को अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार नामित किया गया है? देखिए पुरानी घटना हो गई है और ये जीत भी चुकी है कमला हैरिस। हाल ही में लाजरस चकबेरा को निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश का राष्ट्रपति चुना गया है? मलावी का चुना गया है। निम्नलिखित में से किस राज्य में कोरोना वायरस महामारी के प्रसार को रोकने के लिए राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा किल कोरोना अभियान शुरू करने की घोषणा की गई है? मध्य प्रदेश ने किया है ये। खैर वो ये भी पुरानी हो गई है, करंट में नया करवा दूंगा, हमेशा नया करवाता रहूँगा। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत को पहली राज्य स्तरीय लोक अदालत की शुरुआत की गई? छत्तीसगढ़ में। हाल ही में निम्नलिखित में से किस बैंक ने ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? ये किया है एच डी एफ सी ने। वंशधारा नदी जल विवाद निम्नलिखित में से किस किन दो राज्यों के बीच का विवाद है? ये आंध्र प्रदेश तथा उड़ीसा का। एक्सोप्लेनेट है, सौरमंडल से बाहर पाए जाने वाले ग्रह है एक्सोप्लैनेट। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत निम्नलिखित में से किस स्थान पर रहा? नौवां स्थान रहा। दो संख्याएं ऐसी हैं कि बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल पाँच तथा शेषफल पच्चीस है। बताएं कि बड़ी संख्या कौन सी है अगर इन दोनों का अंतर तेरह सौ तिरपन है। आसान क्वेश्चन है, खुद करके देखिएगा। ऐसे भी मैं मैथमेटिक्स से क्वेश्चन यहाँ हल नहीं कराऊंगा।
दस क्वेश्चन बस छोड़ रहा हूँ मैथमेटिक्स के, पढ़ के बता दे रहा हूँ। यदि एक धनराशि को ए अनुपात बी अनुपात सी में इस प्रकार विभाजित किया जाए कि ए का हिस्सा बी से दुगुना और बी का हिस्सा सी के हिस्से से चौगुना है तो ए बी सी की पूंजी का अनुपात ज्ञात करें। ऐसे प्रश्न हमने खूब हल किए हैं तो ऐसे प्रश्न आप जो है खुद हल करिएगा। अभी इसी सेक्शन में आपको ऐसे प्रश्न दिख जाएंगे। मैं इसका जो है नॉर्मल उत्तर बता देता हूँ, आठ अनुपात चार अनुपात एक आएगा ये। एक संस्था में अभी तीन हज़ार बच्चे हैं, यदि लड़कों की संख्या दस परसेंट और लड़कियों की संख्या बीस परसेंट बढ़ जाए तो संस्था में कुल बारह परसेंट विद्यार्थी बढ़ जाते हैं। अभी संस्थान में छात्रों और छात्राओं का अनुपात क्या है? अभी चार अनुपात तीन है, करके देखिएगा इसको। आ, मैंने मैथमेटिक्स से पर्याप्त क्वेश्चन कराए हुए हैं तो वहाँ से भी एक बार सही सहायता जरूर लीजिएगा। एक पार्टी में कुल सोलह सदस्य उपस्थित हैं तथा उपस्थित सभी सदस्यों की औसत की आयु का औसत तीस वर्ष है। तभी मिस्टर एक्स का, जो कि छत्तीस वर्ष के हैं, पार्टी से चले जाते हैं और बीस वर्ष के मिस्टर वाई पार्टी में आ जाते हैं। तो अब पार्टी के सभी सदस्यों की आयु का औसत कितना है? तो अब उनतीस वर्ष हो गया वो। एक निश्चित धनराशि का मिश्र धन पर मिश्र धन मूलधन का नौ बट्टे पाँच गुना है। यदि साधारण ब्याज बहत्तर है हो तो मूलधन की राशि क्या है? नाइन्टी आएगा इसका उत्तर, करके देखिएगा। ए बी सी किसी काम को क्रमशः छः, आठ एवं बारह दिनों में पूरा करते हैं। यदि तीनों ने मिलकर काम किया और उसके बदले उन्हें कुल सत्ताईस सौ मिले तो उसमें से बी को कितने रुपए मिले? नौ सौ मिले। कोई रेलगाड़ी किसी औसत चाल से तिरसठ किलोमीटर दूरी तक चलती है और तब अपने प्रारंभिक चाल से छः किलोमीटर घंटा अधिक की औसत चाल से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि उसे पूरी यात्रा संपन्न करने में तीन घंटे लगते हों तो रेलगाड़ी की प्रारंभिक चाल किलोमीटर घंटा में क्या है? ये है बयालीस। यदि two x cube plus four x square plus five x plus eight बराबर जीरो के मूल अल्फा बीटा गामा हो तो alpha minus one plus beta minus one plus gamma minus one का मान ज्ञात करें। क्या कैसे निकालेंगे इसको? देखिए इसको बहुत आराम से इसको निकाल सकते हैं। इसका उत्तर माइनस पाँच बाई आठ आएगा और इस तरह का सवाल भी मैंने पीछे के सेट्स में क्लियर किया है। यदि f x equal to x square function of x का एक्स स्क्वायर के लिए एक्स बराबर वन पर अभिलंब की प्रवणता क्या है? तो ये होगी माइनस एक बट्टे दो। यदि एक त्रिभुज जिसका क्षेत्रफल 130 वर्ग मीटर एवं अंतः त्रिज्या 6.5 मीटर हो तो उस त्रिभुज का परिमाप क्या होगा?
चालीस मीटर के करीब होगा। चलिए अभी के लिए इतना ही। हम लोग फिर एक नए सेट को लेकर उपस्थित होंगे। मैथमेटिक्स के, के सवाल मैंने प्राप्त करवाए हुए हैं, उसके बेसिस पे ये सारे सवाल आराम से हल हो जाएँगे। फिर भी आगे मैं मैथमेटिक्स के सवाल भी हल कराता रहूँगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।